Hello everyone, welcome back to my YouTube channel fancy collection. तो आज हम आपके सामने लाए हैं राउंड नेक फ्रंट साइड में और कॉलर, जिसे चाइनीज़ कॉलर भी बोला जाता है और हाफ कॉलर भी। देखिए, हम फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें जो बुकरम होता है या फिर कैनवस बोल लीजिए, उस पर मैंने तीन तीन इंच की चौड़ाई छोड़ते हुए लंबाई लेंथ जितनी लेनी है, मेरे को साढ़े सात इंच लंबाई लेनी है, उसको मार्जिन लेते हुए मैंने राउंड नेक काट लिया है, कटिंग कर ली है। आप प्रीवियस वीडियोस भी चेकआउट कर सकते हैं, उसमें मैंने बता रखा है कि किस तरीके से ये कैनवस पे कटिंग की जाती है। अब हमने कैनवस को एक्स्ट्रा कपड़े पे रखकर उसकी हाफ या फिर पौन इंच का मार्जिन समझ के कटिंग कर ली है। ये देखिए, कटिंग करने के बाद हम जो इसके थ्री राउंड्स होते हैं कैनवस के, उस पर स्टिचिंग कर रहे हैं ताकि हमारा जो कपड़ा है वो इस पर अटैच हो जाए, फैब्रिक जो है वो इधर उधर अपसेट ना हो, एडजस्ट हो जाए अच्छे से। ये हमारी जो एक्स्ट्रा बाउंड्रीज होती हैं इसके कैनवस के, तो इसको हम अच्छे से स्टिच करके लॉक कर देते हैं ताकि हमारे थ्रेड वगैरह हैं वो निकले नहीं। ये देखिए, बाहर की बाउंड्री आती है, ये हम चारों तरफ कर लेंगे। नीचे का हमारा जो पोर्शन आ रहा था उसमें कपड़ा एक्स्ट्रा था, उसको मैंने एक्स्ट्रा कटिंग कर करने के बाद इस पर स्टिच कर दिया अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए। ये देखिए, इस तरीके से हमें एडजस्ट करना होता है अच्छे से ताकि हमारा कपड़ा जो है वो बाहर की तरफ ना निकले। ये हमने थ्री राउंड्स पे स्टिचिंग कर दी है। अब हमारा ये सूट है फ्रंट साइड, जिसके मैंने मिडिल पॉइंट पे निशान लगा दिया था, उससे हमें थ्री इंच राइट साइड में, थ्री इंच लेफ़्ट साइड में मार्क लगा लेना है। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड पे ही आपको कैनवस ऊपर रखना है, ध्यान रखिएगा। हमने जो ये कैनवस एक्स्ट्रा क्लॉथ पे एडजस्ट किया था और स्टिचिंग की थी, उस पर भी हम सेंटर पॉइंट पे निशान लगा देंगे, मार्क कर देंगे उसको अच्छे से। अगर आप नोचिस लगाना चाहते हैं तो नोचिस भी लगा सकते हैं। अगर आपको इस तरह से मार्क करना है तो मार्क करके छोड़ दीजिए। और आप दोनों साइड सेफ्टी पिन या ऑल पिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि अपसेट ना हो, बट जो परफेक्ट होते हैं उनको इस चीज़ की नीड नहीं होती। तो अगर आप बिगनर्स हैं, स्टार्टर हैं, तो आप ज़रूर ये रूल्स फॉलो कीजिए। देखिए, मैंने तो वैसे सेफ्टी पिन वगैरह यूज़ नहीं की है, मैं साथ के साथ एडजस्ट करती जाती हूँ फैब्रिक को और हमारा डिज़ाइन है उसको, और स्टिचिंग करती जाती हूँ। ये देखिए, कपड़ा एडजस्ट करना बहुत नेसेसरी है, सेंटर का ध्यान रखना होता है इसमें, और हमारा कपड़ा जो है वो।
सेट ना हो। इस तरीके से हम जो पूरा राउंड नेक है हमारा, उस पर स्टिचिंग कर देंगे। और ये ध्यान रखना है आपको, इस तरीके से एडजस्टमेंट करनी है। राइट साइड जो फैब्रिक होता है, उसी के ऊपर कैनवस इस तरह से एडजस्ट करना है आपको। ये हम अंदर आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए राउंड में ही कटिंग कर लेंगे इसके एक्स्ट्रा क्लॉथ की। और ये बीच में जो हमारा पोर्शन है एक्स्ट्रा क्लॉथ का, इस पर नोचेस लगा देंगे हम सराउंडिंग में, ताकि जब हम टर्न करें ना तो राउंडिंग पे देखिए कपड़ा हमारा मुड़े नहीं, अच्छे से टर्न हो जाए। ये देखिए, इसको हमने अंदर बैक साइड टर्न कर लिया है। अब इसके ऊपर ना हम ये सिलाई हमारी जो है वो अच्छे से एडजस्ट हो जाए, बैठ जाए, हम ऊपर से ना एक स्टिचिंग लगा देते हैं बिल्कुल बाउंड्री पे। सराउंडिंग में धीरे धीरे करते हुए इस तरीके से लगाते जाएँगे और कपड़ा एडजस्ट करते हुए जाना है। ये देखिए हमारा जो राउंड फ्रंट साइड है, नेक बन के तैयार हो गया है। अब इस नेक में हमें कॉलर जोड़नी है। कॉलर की प्रोसेस बताऊंगी मैं आपको, डीपली समझिएगा। ये देखिए हमारे पास हम जो फ्रंट साइड है हमने उसको रख लिया है, इसका फ्रंट साइड है ये। अभी हमें मुड्डे से मुड्डे जोड़ने हैं। जो हमारा सूट का बैक साइड है ना, उस पोर्शन को हमें इससे अटैच करना है। ये देखिए मुड्डे से मुड्डे मिलाते हुए हम, ये फ्रंट साइड है, ये देखिए बुकरम वाला, ये बैक साइड है हमारा। तो फ्रंट साइड पे करना है, ध्यान रखिएगा। दो जो दोनों पार्ट्स हैं सूट के, वो अंदर की तरफ सीधे रहेंगे और बाहर की तरफ उल्टे रहेंगे अपोजिट साइड में। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारा बैक साइड का सूट का जो कपड़ा है ना वो उल्टा है, ये फ्रंट साइड है। तो दोनों सूट के फ्रंट साइड अंदर की तरफ रहेंगे और बाहर की तरफ हमारे अपोजिट साइड उल्टे साइड रहेंगे। अब मैं ये शोल्डर मिला रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से। ये हम कॉलर वाला बना रहे हैं ना, तो आपको ध्यान रखना है। इसके लिए आप जैसे सेवन इंच का मुड्डा रखते हैं तो इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा रखिए, क्योंकि ना खिंचाव पड़ता है कॉलर से ना, कपड़ा जो है वो शोल्डर से खिंचता है तो हमारा खिंचा खिंचापन ना आए। तो वैसे मैं सेवन जो होता है वो स्टैंडर्ड साइज़ होता है तीरे का, बट मैंने यहाँ पर आठ इंच रखा है क्योंकि जिनके लिए बना रही हूँ ना मैं, तो उनका जो तीरा बोलते हैं वो सिक्सटीन आ रहा था, इसलिए मैंने इसमें कम नहीं करा है, आठ इंच ही लिया है। ये देखिए हमने कॉलर जो है वो कट कर ली है। हमें कितनी कॉलर चाहिए उसकी मेज़रमेंट कर लेते हैं हम। जैसे हमें जो फ्रंट साइड का हमारा गला होता है ना, उसमें मैंने तीन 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 इंच बहुत साइड आगे की तरफ रखा है, फिर बैक साइड पूरा कॉलर नापा था। वो प्रोसेस मुझसे स्किप हो गई है, मैं शूट नहीं कर पाई थी उसको, तो मैं आपको ऑरली इस तरीके से बता रही हूँ कि जो कॉलर की लेंथ है ना वो मैंने टोटल थर्टीन इंच ली है और जो इसकी चौड़ाई है, विड्थ है, वो है सवा इंच।
कॉलर की चौड़ाई सवा इंच है, कॉलर की जो लंबाई है वो तेरह इंच है। देखिए दो हमने ना यहाँ पर डबल कपड़ा ले रखा है और उसको, उसके ऊपर हमने कॉलर को इस तरीके से एडजस्ट किया है और एडजस्ट करने के बाद हमें देखिए जो पीछे की साइड है ना, जहाँ पर मैं अभी स्टिचिंग कर रही हूँ, वहाँ पर हमें सिर्फ थोड़ा सा ही मार्जिन छोड़ते हुए स्टिचिंग करनी है और हमारी कॉलर दबनी नहीं चाहिए, ये चीज़, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और ये जो एक्स्ट्रा गुलाई की शेप थी उस पर मैंने एक्स्ट्रा क्लॉथ जो है कट कर लिया है और मैं ये नोचेस लगा रही हूँ। यहाँ पर देखिए अदर पार्ट है, अदर साइड जो होता है कॉलर का, यहाँ पर नोचेस इसलिए लगाई जाती है, देखिए अभी टर्निंग पॉइंट आएगा, कॉलर को सीधा किया जाएगा टर्न करके। देखिए ये सीधी हो रही है कॉलर और कॉलर जब टर्न की जाएगी जो इसका राउंडिंग पार्ट होता है ना, ये देखिए कोने पे जो राउंड सा शेप आ रहा है, अगर हम यहाँ पर नोचेस लगा देंगे तो इजी रहेगा टर्न होने में, खिंचाव नहीं आएगा कपड़े में, इसलिए प्रोसेस की जाती है। अब मैं इसके जो ऊपर का टॉप पार्ट है उस पर मैं स्टिचिंग कर रही हूँ ताकि हमारी जो कॉलर है वो अच्छे से एडजस्ट हो जाए क्लोथ के साथ। इस तरीके से आप स्टिचिंग कर देंगे पूरे पे। ये हमारा एंडिंग पॉइंट आ रहा है, ये देखिए कॉलर बनके तैयार हो गई है एक तरह से। ये जो एक्स्ट्रा क्लॉथ निकला हुआ है ना, इसको हम जो सूट का फैब्रिक होगा उससे अटैच करते हुए स्टिचिंग करेंगे। ये देखिए हमने ये राउंड कंप्लीट कर लिया, इसका नेक का कट कर देंगे। ये देखिए कॉलर बन गई है हमारी। ये जो एक्स्ट्रा अगर आपको ज़्यादा ही लग रहा है तो आप कटिंग भी कर सकते हैं, बाकी मैं तो देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करती जाऊंगी। ये मैंने तीन इंच लिया है, ये फ्रंट साइड है आपका। अगर देखिए आप एक लेते हैं या सवा या डेढ़ भी लेते हैं तो वो पीछे की तरफ खिंच जाती है, तो आप कम से कम दो या ढाई ज़रूर लीजिए कॉलर का फ्रंट साइड के गले पे। कॉलर मतलब आगे की तरफ दो इंच या ढाई इंच का मार्जिन लेते हुए ही एडजस्ट कीजिए। ये देखिए जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा था ना मैंने कट नहीं किया है, मैं अंदर की तरफ इस तरह से मोड़ देती हूँ फिनिशिंग से हमारा, ताकि जो कॉलर होती है ना उसका बेस अच्छा बन जाए, थोड़ी हैवी सी कॉलर हो जाए। एक तो बुकरम हो गया और जो हमारा फैब्रिक होता है ना उससे भी अलग सा लुक आ जाता है कॉलर में। अब हम धीरे धीरे ना कपड़े को एडजस्ट करते हुए सारी स्टिचिंग कर देंगे कॉलर पे। ये देखिए हम अदर जो एंडिंग पॉइंट है वहाँ पर आ गए हैं स्टिचिंग करते हुए। इस तरीके से हमने इसको फाइनल करना है। इस पर लास्ट में ना एक दो बार अच्छे से अटैच कर दीजिएगा आप। ये देखिए कॉलर हमारी बनके रेडी हो गई है। इसको चाइनीज़ कॉलर, हाफ कॉलर बोला जाता है और बहुत सुंदर प्रिटी लुक आता है इसका। ये हमारा सूट जो है वो प्रिपेयर हो गया है। ये देखिए इस तरीके से।
बहुत सुंदर लुक आता है और ये क्लॉथ जो था वो विंटर के ही लिए था स्पेशली। तो फिर देखिए ज़्यादा ना गले में डिज़ाइंस वगैरह का कोई इतना नीड नहीं होता कि जितना एरिया हमारा बॉडी का कवर अप रहे उतना बेस्ट रहता है। एक प्लाजो था और हमारा सूट बन के रेडी हो चुका है और ये लुक आ रहा था इसका आपके सामने। विंटर का क्लॉथ है ये, प्रिटी लग रहा था, सुंदर लग रहा था। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।